परिचय हे रश्मी, मधुमक्की के छत्तों में उन छेदों को देखो हाँ, मधुमक् Primaryya कितने सुन्दर छत्ते बनाती है क्या तुमने उन छत्तों पर ध्यान दिया है? वे एक प्रतिरूप में है हाँ, वे एक प्रतिरूप में है प्रकृती में हम बहुत सी चीजों में प्रतिरूप राप्त कर सकते हैं चीज़ें जैसे? हम, जैसे पाइन कौन वाँ, मैंने पहले कभी इस प्रतिरूप पर ध्यान नहीं दिया था हमारे गणित के अध्यापक ने हमें इन में से एक प्रतिरूप के बारे में पढ़ाया था जो उत्रोतर पद अपने से पहले के पदों में एक निश्चित संख्या जोडने से प्राप्त होते हैं ये मज़ेदार है, मैं भी ऐसे प्रती रूपों के बारे में जानना चाहती हूँ ठीक है, तो आओ, मैं तुम्हें इसके बारे में विस्तार से पताता हूँ उद्देशे इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे समांतर श्रिणी की व्याख्या करना पदों और सार्व अंतर को परिभाशित करना समांतर श्रिणी का व्यापक रूप लिखना समांतर श्रिणी का एनवां पद ग्याद करना दी गई समांतर श्रिणी के प्रथम एन पदों का योग ग्याद करना समानतर श्रिडी से संबंधित उधारणों को हल करना परिभाशा प्रकृती में बहुत सी वस्तुएं एक प्रतिरूप का अनुसरण करती हैं जैसे सूरज मुखी के फूल की पंखुडियां कैक्टस पर पाई जाने वाले प्रतिरूप इत्यादी समानतर श्रिडी इस प्रकार के प्रतिरूपों का अध्यान है समानतर श्रिडी को समानतर श्रिंखला भी कहा जा सकता है समानतर श्रिडी के बारे में बात करने से पहले आईए जान लें कि श्रिंखला क्या होती है श्रिंखला उन संख्याओं का समूह होती है जो एक निश्चित प्रारूप का अनुसरण करते हैं हम श्रिंखला की प्रतियक संख्या को पत कहते हैं श्रिंखला के इन उधारणों को देखिए यह पहला पत है यह दूसरा पत है यह तीसरा पत है और इसी तरह आगे भी एक समांतर शर्णी संख्याओं की एक ऐसी सूची है जिसमें प्रतेक पद अपने पहले पद के अतिरिक्त अपने पद में एक निश्चित संख्या जोड़ने पर प्राप्थ होता है यहां निश्चित संख्या AP का सार्व अंतर कहलाती है इस श्रंख्या को देखिए हम देख सकते हैं कि यहां सार्व अंतर तीन है व्यापक रूप से हम एक समांतर श्रंख्या को निम्न प्रकार लिख सकते हैं जहां A पहला पद है और D पदों के बीच का अंतर जिसे सार्व अंतर कहते हैं इस उधारन को देखो हम देख सकते हैं कि इस श्रिंखला में प्रतेक पद में तीन का अंतर है, अता एक बराबर एक यानि पहला पद और डी बराबर तीन यानि पदों के बीज सार्व अंतर. ए और डी के प्रयोग से श्रिंखला का निर्मान करें. हम जानते हैं कि ए पी, ए, ए जमा डी, ए जमा दो डी, ए जमा तीन दी आधी है. ए और डी का मान दखने पर हमें प्राप्त होता है एक, एक जमा तीन, एक जमा दो गुणा तीन, एक जमा तीन गुणा तीन आधी, जिससे श्रिंखला एक, चार, साथ, दस, आधी प्राप्त होती है. समांतर श्रणियां दो प्रकार की होती हैं, परिमित समांतर श्रणियां और आपरिमित समांतर श्रणियां. वहां समानतर श्रडी जिसमें पदों की संख्या परिमित होती है या जिसमें एक अंतिमपद होता है उसे परिमित समानतर श्रडी कहते हैं। और समानतर श्रडी जिसमें पदों की संख्या आपरिमित होती है या जिसमें कोई अंतिमपद नहीं होता उसे आपरिमित समानतर श्रडी कहते हैं। यहां आपरिमित समानतर श्रडीयों के कुछ उधारण है। अब इस श्रिंखला को देखिए, क्या आप सार्व अंतर बता सकते हैं? हाँ, आप सही हैं, इसका सार्व अंतर रिन तीन है. सामानिता 1AP, A1, A2 आदी के लिए हमारे पास 1D बराबर AK जमा एक रिन AK होता है, जहां AK जमा एक और AK क्रमशा, K जमा एकवा और K वापद होते हैं. उधारण, आईए कुछ उधारण हल करें. इस श्रिंखला को देखिए, हम ग्याद करेंगे कि ये संख्याएं AP बनाती हैं या नहीं. यहां A1 रिन 3 है, A2 रिन 3 है, A3 रिन 3 है, इत्यादी. आईए A2 रिन A1 ग्याद करें जो कि 3 रिन 3 के बराबर है, जो कि 3 जमा 3 बराबर 6 के है. साथी A3 रिन A2 बराबर रिन 3 रिन 3 बराबर रिन 6 है, इसी तरह A2 रिन A1, A3 रिन A2 के बराबर नहीं है, दीगई श्रिंखला समानतर श्रिड़ी नहीं है. एक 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 समानतर श्रिड़ी का पहला पद A1 है, और उत्तरोतर पदों का सार्व अंतर D है, तो श्रिंखला का एनवा पद निम्न लिखित होगा. हम जानते हैं कि इसे AP का व्यापक पद AN कहते हैं. यदि AP में M पद हैं, तो AM अंतिम पद को निरूपित करता है, जिसे कई बार L से भी निरूपित करते हैं. आईए अब एनवा पद के सूत्र के प्रयोक से दी गई AP का आठवा पद ग्याद करें. यहां A बराबर 2, T बराबर 7, घटा 2 बराबर 5 और N बराबर 8 है. हम जानते हैं कि AN बराबर A जमा N घटा 1 D, अधा A8 बराबर 2 जमा 8 रिन 1 गुणा 5 बराबर 2 जमा 35 बराबर 37. अधा दी गई AP का आठवा पद 37 है. उधारण वहाँ AP ग्याद कीजिए जिसका चौथा पद 6 और साथवा पद 9 है. हल, दिया गया है कि चौथा पद 6 और साथवा पद 9 है. अधा A4 बराबर A जमा 4 घटा 1 D. इसलिए जो A जमा 3 D पराबर 6 के है, इसे एक के रूप में अंकित कीजिए. और A7 बराबर A जमा 7 रिण 1 D, जो की A जमा 6 D पराबर 9 के है, इसे दो के रूप में अंकित कीजिए. अब रैखिक समिकरन युक्म एक और दो को हल करने पर हमें प्राप्त होता है, A बराबर 3 और D बराबर 1 अता वांचित A P तीन चार पांच छे साथ है. A P के प्रथम N पदों का योग हम जानते हैं कि A P का N वापद A N बराबर A 1 जमा N रिण 1 D होता है. मान लिजिए कि A P के प्रथम N पदों का योग S है. अता हमारे पास है S पराबर A जमा A जमा D जमा A जमा 2D जमा इत्यादी जमा A जमा N रिण 1 D इसे एक के रूप में अंकित कीजिए. अब हम इन पदों को उल्टे क्रम में लिखेंगे. अता हमें प्राब्थ हुआ S पराबर A जमा N रिण 1 D जमा A जमा N रिण 2 D जमा इत्यादी जमा A जमा D जमा A जमा A इसे दो के रूप में अंकित कीजिए. अब एक और दो का योग करने पर हमें निम्न प्राब्थ होगा. ये एपी के प्रथम N पदों का योग है. इसे हम निम्न रूप में भी लिख सकते हैं. हम जानते हैं कि A जमा N रिण 1 D A N है. अताहा S हो जाता है N पटे दो गुणा A जमा A N. हम अंतिम्पद A N को L के रूप में भी लिख सकते हैं. अताहा S हो जाता है N पटे दो गुणा A जमा L. हम इस परिणाम का प्रियोग उस समय कर सकते हैं जब A P का प्रथम और अंतिम्पद ग्यात हो और सार्व अंतर ग्यात नहीं हो. उधारण A P बराबर 2, 4, 6 इत्यादी के प्रथम 40 पदों का योग ज्यात कीजिए. हम देख सकते हैं कि D गईश्रिडी A P है जिसका प्रथम पद A बराबर 2 और सार्व अंतर D बराबर 2 है. हमें प्रथम 40 पदों का योग ज्यात करना है. अता N बराबर 40 हम जानते हैं कि S बराबर N बटे 2, 2A जमा N रिन एक D. अता S 40 बराबर 40 दो गुणा 2 जमा 40 रिन एक D बटे 2 जोकी 20 चार जमा 78 बराबर 1640 के बराबर है. अता A P के प्रथम 40 पदों का योग 1640 है. प्रथम 1000 धनात्मक पोड़ांकों का योग ज्यात कीजिए. मान लिजिए कि S बराबर 1 जमा 2 जमा 3 जमा इत्यादी जमा 1000. A P के प्रथम N पदों के योग का सूत्र प्रयोक करने से हमें निम्न प्राप्थ होगा. और N का मान रखने पर निम्न. यह 500 गुड़न 1001 के बराबर है, जो की 500 500 होता है. अता प्रथम 1000 धनात्मक पोड़ांकों का योग 500 500 500 है. प्रथम N धनात्मक पोड़ांकों का योग ग्याद कीजिए. मान लिजिए कि SN बराबर एक जमा दो, जमा तीन, जमा इत्यादी, जमा एन. हम देख सकते हैं कि A बराबर एक और अंतिम पद L N है. अता सूत्र SN बराबर N बटे दो, गुणा A जमा L का प्रयोग करते हुए, हमें निम्न प्राप्त होगा. अता प्रथम N धनात्मक पोड़ांकों का योग SN बराबर N गुणा N जमा एक बटे दो होगा. उस AP के प्रथम 19 पदों का योग ग्याद कीजिए, जिसका N वा पद 2N जमा एक है. क्यूंकि N वा पद 2N जमा एक है, अता प्रथम पद बराबर 2, 1 जमा एक बराबर 3, दूतिये पद बराबर 2, 2 जमा एक बराबर 5 आदी, और 19 वा पद बराबर 2, 19 जमा एक बराबर 49. आता संक्याओं की सूची जो हमें प्राब्थ होती है, 3, 5, 7, 49. अब S 19 क्यात करना है, हमारे पास है N बराबर 19, A बराबर 3 और L बराबर 19. आता S 19 पराबर 19 पटे 2 गुणा 3 जमा 49 है, यहाँ 19 पटे 2 गुणा 42 के बराबर है, आता AP के प्रथम 19 पदों का योग 399 है. क्या आप जानते हैं, AP का N वपद उसके प्रथम N पदों के योग और प्रथम N रिन एक पदों के योग का अंतर होता है, यानि AN पराबर SN रिन SN रिन एक. सारांश आईए हमने जो कुसी का है, उसे संग्शेप में दोहराएं. एक समानतर श्रड़ी संख्याओं की एक ऐसी सूची है, जिसमें प्रतीक पद अपने पहले पद के अतिरिक्त अपने पद में एक निश्च संख्या जोडने पर प्राप्ट होता है. निश्च संख्यादी को सार्व अंतर कहते हैं. एपी का व्यापक ग्रूप ए, ए जमा डी, ए जमा दो डी, ए जमा तीन डी आधी होता है. एक एपी जिसका प्रतम पद ए और सार्व अंतर डी हो, उसका एनव पद या व्यापक पद ए एन परापर ए जमा एन रिन एक डी होता है. एपी के प्रतम एन पदों का योग निम्न होता है. यदि एल परिमित एपी का अंतिम पद यानि एनव पद है, तो एपी के सभी पदों का योग निम्न होता है.